हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Smart Tech Platform. फ्रेंड्स, आज के इस video में हम लोग pm kisan samman nidhi yojana के बारे में बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, pm kisan samman nidhi yojana के सातवीं किस्त को लेकर किसानों के लिए बहुत बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, सातवीं किस्त का पैसा जो है इन किसानों को नहीं मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं किसानों के लिए बड़ी खबर, इन किसानों को नहीं मिलेगा सातवां किस्त का पैसा। सातवां किस्त चाहिए तो करना होगा ये काम। तो pm kisan samman nidhi yojana में जिन जिन किसान भाइयों के पेमेंट स्टेटस में ये स्टेटस आ रहा है, उन सभी किसानों को सातवीं किस्त का पैसा जो है नहीं मिलने वाला है। तो उनको कुछ काम करना होगा तभी जो है उनको सातवां किस्त का पैसा मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, आज के इस video में इसी के बारे में आपको पूरी डिटेल में जानकारी देंगे कि उनको क्या काम करना होगा और कैसे उनको सातवां किस्त का पैसा मिल सकता है, सारी डिटेल में बताएंगे। तो फ्रेंड्स, video में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। video अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। और अगर आपको pm kisan रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, हम उसका जवाब आपको जरूर देंगे। तो चलिए आज की इस video को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोग pm kisan के ऑफिशियल वेबसाइट pmkisan.gov.in पर आ गए हैं। इसमें आने के बाद आपको एक किसान भाई का स्टेटस दिखाते हैं जिनका वो प्रॉब्लम आ रहा है। तो आपको पता है स्टेटस चेक करने के लिए pm kisan की ऑफिशियल वेबसाइट pmkisan.gov.in पर आने के बाद आपको बेनिफिशरी स्टेटस का एक ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ये वाला ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होता है। तो इसमें चलिए क्लिक कर लेते हैं। इसमें जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाता है, आधार नंबर, अकाउंट नंबर और मोबाइल नंबर। तीनों में से किसी एक को डालने के बाद जब आप गेट डाटा पर क्लिक करते हैं तो आपका स्टेटस शो होने लगता है। चलिए उस किसान भाई का स्टेटस दिखा देते हैं जिनका जो है पेमेंट स्टेटस में वो ऑप्शन आ रहा है। किसान भाई का स्टेटस हम लोग ओपन कर लिए हैं, पूरा डिटेल्स यहाँ पर उनका दिया हुआ है, सारा डिटेल्स यहाँ पर आप देख सकते हैं। रजिस्ट्रेशन डन है, एक्टिव इनएक्टिव एक्टिव है। pfms बैंक स्टेटस में यहाँ पर correction is pending at state बता रहा है और आधार नंबर इनका वेरीफाई, रजिस्ट्रेशन डेट जो है एक साल हो चुका है, एक साल तीन महीना लगभग हो चुका है। तो इनका जो है अभी तक जो है pfms बैंक वेरीफाई नहीं हुआ है। pfms बैंक पे correction is pending at state मतलब सुधार लंबित है state पर। आपका जो फॉर्म है उसका pfms अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ है, जिस कारण से यहाँ पर आप देख सकते हैं pfms रिस्पॉन्स डेट भी यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। ये किसान जो है इनको अभी तक pfms रिस्पॉन्स डेट भी नहीं मिला है क्योंकि यहाँ पर pfms वेरीफाई नहीं हुआ है। और यहाँ पर फर्स्ट इंस्टॉलमेंट में ही इनका पेमेंट स्टॉप बाय state और रिक्वेस्ट ऑफ डिस्ट्रिक्ट बता रहा है। तो ये जो है बहुत सारे किसानों का प्रॉब्लम आ रहा है कि उनका पेमेंट स्टेटस में पेमेंट स्टॉप बाय state और रिक्वेस्ट ऑफ डिस्ट्रिक्ट बता रहा है। तो इन किसानों को जो है सातवीं किस्त का भी पैसा नहीं मिलेगा क्योंकि इनका जो है पेमेंट रोक दिया गया है। इन यहाँ पर इसका मतलब हो जाता है कि ज़िले की अनुरोध पर state द्वारा आपका पेमेंट का रोक दिया गया है। तो इसका मतलब यही हो जाता है state द्वारा आपका पेमेंट को रोक दिया गया है ज़िले के अनुरोध पर, क्योंकि आपका फॉर्म अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ था, जिस कारण से आपका करेक्शन is pending बता रहा है। करेक्शन is pending का मतलब हो जाता है कि आपका फॉर्म सुधार लंबित है स्टेट पर, तो आपको इसका सुधार कराना होगा। और सुधार कराने कराने के लिए आपको तहसील कार्यालय जाना होगा। अगर आपका डिटेल्स पूरा सही है, मतलब अगर आप पात्र किसान है, पैसा लेने के लिए जो है pm kisan का कुछ दिशा निर्देश है वो पालन करते हैं, आप पात्र किसान है, इनकम टैक्स नहीं भरते हैं, आप जो है सारा जो pm kisan का पात्रता है वो रखते हैं, तभी आप pm kisan samman nidhi yojana का लाभ ले सकते हैं। नहीं तो आपका अगर ये करेक्शन is pending बता रहा है और आप अपात्र किसान है तो आपको पैसा नहीं मिलेगा, यही स्टेटस में रहेगा। तो इसका अगर मान लीजिए आप पात्र किसान है तो आपको इसको सुधार कराना होगा। सुधार कराने के लिए आपको तहसील कार्यालय जाना होगा, वहाँ पर जाकर जो है आपको पूरा डॉक्यूमेंट लेके जाना होगा, आधार कार्ड का फोटोकॉपी, बैंक अकाउंट का फोटोकॉपी, जो ज़मीन का विवरण दिए थे उसका फोटोकॉपी, और आपका ये स्टेटस जो बता रहा है इसका जो है एक प्रिंट आउट निका, निकाल लीजिएगा, उसका जेरोक्स ले लीजिएगा और सारा अटैच करके वहाँ पर लेखापाल से बात कीजिएगा कि मेरा इस तरह से प्रॉब्लम आ गया है, मेरा इसका सुधार कराना है। तो आपको वहाँ से बताया जाएगा और आपको फॉर्म जो है जो दिया गया, जो आप डॉक्यूमेंट ले लेकर गए थे उसको सारा फॉर्म दे देना है वहाँ पर, और आपको वहाँ से सुधार कर दिया जाएगा। सुधार होने के बाद आपका यहाँ पर P F M S response date आ जाएगा और यहाँ पर पेमेंट स्टॉप बाय स्टेट वाला ऑप्शन हट जाएगा और वेटिंग फॉर अप्रूवल, फिर आर एफ टी, फिर आपका एफ टी ओ आएगा और आपको दो हज़ार रुपये एफ टी ओ आने के बाद आपको दो हज़ार रुपये जो है आपके अकाउंट में आना शुरू हो जाएगा। अगर ये जो किसान है इनका जो है जैसे ही P F M S response date आएगा इनको जो है एक साथ सातों किस्त का पैसा मिलने वाला है, क्योंकि इनका जो है 2019 का रजिस्ट्रेशन है, तो 2019 का रजिस्ट्रेशन है उनका जो है एक साथ सारा किस्त का पैसा आएगा, तो इनको एक साथ चौदह हज़ार रुपये मिलने वाला है। तो अगर आपका भी इस तरह प्रॉब्लम है तो आप जल्दी से जल्दी सुधार करा लें, आपको भी एक साथ चौदह हज़ार रुपये मिल सकता है। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक्स।